हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। साकरा जेम सेंटर में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं चिली चीज़ी टोस्ट। ये बहुत ही आसान है बनाना और बच्चों को बहुत पसंद आएगा। बस पाँच मिनट में ही हमारा चिली चीज़ टोस्ट बन करके तैयार हो जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। चिली चीज़ी टोस्ट बनाने के लिए हमने यहाँ पे Bread लिया है। Bread का हमने किनारे काट दिया है अच्छे तरीके से और ये हमने हरी मिर्च लिया है, ये हमने शिमला मिर्च लिया है और ये हमने धनिया पत्ती लिया। हमने बारीक बारीक सा सारे वेजिटेबल को काट लिया है और हमने यहाँ पे लिया है butter और ये हमने लिया है मोज़रेला चीज़। इसकी जगह आप प्रोसेस चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमने यहाँ पे लिया है chilly flakes और organo. तो हम बनाना शुरू करते हैं। ये हमने एक कटोरी लिया है, इसमें हम सारे वेजिटेबल को डाल देंगे। और वेजिटेबल में अगर कोई और दूसरा वेजिटेबल भी इसमें आप ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। जैसे सिम रेड शिमला मिर्च हुआ, गाजर हुआ, बीन्स हुआ, मटर हुआ, कुछ भी आप ऐड कर सकते हैं अपने हिसाब से। लेकिन हम इसमें थोड़ी सी ही वेजिटेबल डाल रहे हैं क्योंकि बच्चों को ज़्यादा वेजिटेबल पसंद नहीं आता है, तो इसलिए तो हमने यहाँ पे सारे वेजिटेबल को ले लिया है। इसमें हम डाल देंगे butter और फिर इसमें हम डाल देंगे चीज़। Butter हमने इसमें डाल दिया है और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने चीज़ लिया है, मोज़रेला चीज़, तो ये भी हम इसमें डाल देंगे और इसे हम मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। बिल्कुल क्रीमी सा हमें इसको बनाना है तो अच्छे तरीके से इसको स्पून से ही हम इसको मिक्स कर देंगे। ये देखिए हमने इसको मिक्स कर दिया है अच्छे तरीके से, देख सकते हैं। अभी अब इसको और मिक्स करना है, ये पूरी तरीके से मिक्स नहीं हुआ है तो हम इसमें डाल देंगे organo. ये organo जो है सो ये ऑप्शनल है, इसके बिना भी चिली चीज़ी टोस्ट बना सकते हैं आप, बहुत ही मज़े का बनता है। लेकिन इसके डालने से थोड़ा सा फ्लेवर अच्छा आ जाता है तो बच्चों को ज़्यादा पसंद आएगा ये। और अब हम इसमें डाल देंगे दो लहसुन का, लहसुन के पीसेस लिए हैं हमने छोटे छोटे से, और उसको हमने बारीक काट लिया है और इसको ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है चिली चीज़ी टोस्ट में। तो ये देखिए हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। और हमने यहाँ पे एक फ्राई पैन लिया है, उसमें हम Bread को सेकेंगे एक तरफ से, दोनों तरफ से हमें नहीं सेकना है, बस एक तरफ से हमें इसे सेकना है और बस हल्का हल्का सा। तो देख सकते हैं हमने एक तरफ से अच्छे तरीके से सेक लिया है इसको और इसी तरीके से बाकी Bread को भी हम सेक लेंगे हल्का हल्का सा। तो ये देखिए हमने सारे Bread को सेक लिया है अच्छे तरीके से, देख सकते हैं। आज इस तरफ से हमने Bread सेका है, उसी तरफ से हमने इसमें जो हमने शिमला मिर्च और चीज़ का मिक्सर बना के रखा है उसको डाल देंगे और इसको हम अच्छे तरीके से Bread पे फैला देंगे और किनारे से थोड़ा सा हटा के ही डालना है, नहीं तो फिर जब डालेंगे ना Bread सेकने तो चीज़ पिघल के ना वो बाहर को होगा, तो इसलिए तो अच्छे तरीके से इसको फैला देंगे। ये देखिए हमने इसको फैला दिया है और किनारे से थोड़ा सा हटा हटा के ही हमने रखा है।
और अब हम इसमें डाल देंगे ऊपर से chilli flakes. हमने ऊपर से chilli flakes डाल रहे हैं क्योंकि थोड़ा सा ना खूबसूरत सा लगेगा देखने में। वैसे आप मिक्सर के अंदर भी chilli flakes डाल सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। और ऊपर से थोड़ा थोड़ा सा और चीज़ डाल देंगे, इससे जो है सो बिल्कुल क्रीमी सा बनेगा ना, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। चीज़ थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही होता है तो बच्चों को बहुत पसंद आता है, तो इसलिए ऊपर से थोड़ा थोड़ा सा और चीज़ डाल दिए हैं और इसमें थोड़ा थोड़ा सा और ऊपर से फिर chilli flakes डाल देंगे। और फिर अब इसको पकाएंगे। तो हमने यहाँ पे फ्राई पैन लिया है, उसमें हम थोड़ा सा घी डाल रहे हैं। आप चाहें तो butter का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमने इसको डाल दिया है। इस पर अब हम डाल देंगे, हमने जो Bread बना के रखा है इसको डाल देंगे और इसको हम ढक करके तीन मिनट पकाएंगे। ज़्यादा नहीं पकाना, नहीं तो वो नीचे से ना जल जाएगा। बस इसे हमें क्रिस्पी सा करना है। बस तीन मिनट ढक के हमने इसको पकाया है। देखिए हमारा चिली चीज़ी टोस्ट कितना बेहतरीन सा बन करके तैयार हुआ, देख सकते हैं। तो इसी तरीके से हम सारे चिली चीज़ी टोस्ट तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा हमने फिर से इस पर घी लगा दिया है और इसको Bread को रख देंगे और फिर से इसको तीन मिनट पका लेंगे। तो ये देखिए हमारा चिली चीज़ी टोस्ट जो है सो बन करके तैयार हो चुका है, देख सकते हैं। इसको हम सर्व किए हैं टोमेटो केचप के साथ। तो ये बहुत ही मज़े का बना है, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।